आज के हमारे इस वीडियो में दो इंटरेस्टिंग चीज़ें होंगी। हम आज अपना ये trade एक्सप्लेन करेंगे एंड एक बहुत अच्छा टॉपिक है जिसको कि हमने अपने क्लास में कवर किया था, उस क्लास रिकॉर्डिंग को आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, फ्लैट बॉटम और flat top. Thank you and welcome to the studio. Siemens का हमारे trade चल रहा है, इसके अंदर हमने अपनी पोजीशन बनाई है 2419 पर एंड स्टॉप लॉसेस जो इसके अंदर हमने इस वक्त कंसीडर कर रखे हैं अपने 2409 पर हमारे स्टॉप लॉसेस हैं। हमारा जो प्रॉफिट इस वक्त का चल रहा है, अ, two three thousand, three thousand two hundred rupees का प्रॉफिट हमारा चल रहा है, three thousand two hundred and forty five, four hundred. Okay, so Siemens का हमारा ये trade रनिंग है 295 क्वांटिटीज़ के साथ हमने आज का अपना ये trade एग्जीक्यूट किया है। सीमेंस को हम लोग देखेंगे because higher time frame पर कुछ एक रेंजेस है लाइक जिसको कि हम बोलते हैं इन बिटवीन रेंजेस। सीमेंस को आज हमने इन बिटवीन रेंज से trade किया है एंड हाइज और लोज के पास में स्टॉक हमको नहीं मिला, बट इसके अंदर जो कंफर्मेशंस थी और जो मॉर्निंग के मूवमेंट्स हुए हैं जिनको कि देखते हुए हमने आज का अपना ये सीमेंस का trade एग्जीक्यूट किया है। सो आगे बढ़ते हैं, सीमेंस के आज के इस trade को बहुत अच्छी तरह से और आराम से समझाने की कोशिश करेंगे। तो मेरा ये जो प्रयास है लाइव मार्केट में trade एग्जीक्यूट करके जो भी एक्सपीरियंस होता है लाइव मार्केट से जो भी हम सीखते हैं इसको हम आप लोगों तक पहुंचाते हैं। तो हमें सपोर्ट करते रहिए एंड बेशक आप इन वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखते हैं क्योंकि बहुत एफर्ट लगता है, बहुत प्रयास हम करते हैं अपना, काफ़ी मेहनत करते हैं कि आप लोगों तक एक बहुत अच्छा कंटेंट, बहुत अच्छी चीज़ें आप लोगों तक पहुँचाएँ, जिससे कि लाइव मार्केट के अंदर trade करते वक्त आप अगर लॉस कर रहे हैं तो वो लॉस आपका कम हो और धीरे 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 करके आप प्रॉफिट की तरफ बढ़े। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कॉमेंट्स कीजिएगा, जिससे कि हमें और भी ज़्यादा साहस मिलता है और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरह की वीडियोस और लाने के लिए, क्योंकि हमें मालूम है आप कहीं पर भी कुछ भी वीडियोस देखो, कहीं पर भी आपको इस तरह से चीज़ें एक्सप्लेन कोई भी नहीं करेगा, because कोई भी नहीं चाहता आपको कि Price Action के नाम पर बहुत सारी चीज़ें लोग बताते हैं, बट एक्चुअल चीज़ें क्या यूज़ होती हैं, Price Action में किस तरह से हम लोग trade एग्जीक्यूट कर पाएंगे, कोई भी आपको एक्सप्लेन नहीं करेगा। सो अब आगे बढ़ते हैं एंड अपना ये आज का trade हम एक्सप्लेन करेंगे और पूरी तरह से कोशिश करेंगे कि ये trade अच्छी तरह से हम आप लोगों को समझा पाए। Move on to our chart. इस वक्त प्राइस हमारा एक कंसोलिडेशन के एरिया में रुका हुआ है। अब प्राइस में देखिए मॉर्निंग में ये जो दो मूव्स हो गई हैं, आज के TELEGRAM CHANNEL पर हमने टीसीएस का एक चार्ट दिया है। सो टीसीएस में कल के दिन देखिए क्या हुआ था, दो कैंडल्स इसने फॉर्म की थी और इन दोनों ही कैंडल्स के थ्रू ये नीचे की तरफ गिर गया था और पूरे दिन प्राइस मेरा साइडवेज रहा। इन दोनों ही कैंडल्स में प्राइस मेरा साइडवेज रहा और प्राइस ने आज कल का लो अपना ब्रेक कर दिया। टीसीएस को हमने कल भी अपने TELEGRAM CHANNEL पर मॉर्निंग में शेयर किया था एंड आज भी सेम लेवल को ही हमने शेयर किया because आज का ये लेवल भी इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। सो टीसीएस को भी हमने शेयर किया है एंड रिलायंस को भी शेयर किया है। अगर आपने मेरा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया तो आप TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हैं। जब भी हाई प्रोबेबिलिटीज़ के हमको stocks मिलते हैं जिनको कि आप trade कर सकते हो, जहां पर आप अपनी स्टडी में ये लेवल्स आपका बहुत हेल्प करेंगे, आप TELEGRAM CHANNEL मेरा ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कल टीसीएस देखिए, जैसा भी हमने बताया कि दो कैंडल्स में नीचे गिर गया था। आज का अगर हम अपना स्टॉक देखेंगे तो आज सीमेंस ने देखिए क्या किया है, दो ही कैंडल्स में अपसाइड, बिल्कुल जैसा कि कल टीसीएस ने मूव दिखाया था मॉर्निंग में, सेम वैसा ही मूव हमको सीमेंस ने दिखाया है। दो कैंडल्स में ये अपसाइड है और तब से ये रुका पड़ा है।
बट इसके अंदर हमें कॉन्फिडेंस तब आया जब प्राइस अपने 920 की कैंडल के लो पर आकर के रिजेक्ट हो गया और यहाँ पर जब आप देखोगे कि वॉल्यूम्स इंक्रीज हुए, प्राइजेस में जो वॉल्यूम्स हैं इनके इंक्रीज हुए हैं और प्राइस ने इस volume का ब्रेकआउट अपसाइड की तरफ कर दिया। यहाँ पर छोटी-छोटी चीज़ें हैं। अगर प्राइस को मेरे अपसाइड की तरफ जाना है, कई बार हमसे पूछा जाता है कि प्राइस डाउन साइड की तरफ गिरेगा, मतलब कब हमें शॉर्ट करना है कब BUY करना है, ये कैसे पता चलेगा? सिंपल सी चीज़ है, अगर आपको शॉर्ट करना है अपोजिट सोचिए, आप शॉर्ट करने के लिए बैठे हैं, अब अगर प्राइस को ऊपर जाना है तो क्या करना होगा? बेशक अगर हमारे प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो ये अपने लोस को प्रोटेक्ट करेगा। अगर उसको अप साइड की तरफ जाना है तो प्राइस अपने हाइस को ब्रेक करेगा, अप साइड की तरफ जाना है तो अपने हाइस को ब्रेक करेगा, अप साइड की तरफ जाना है तो अपने हाइस को ब्रेक करेगा, और अगर नीचे गिरना है तो हाइस को प्रोटेक्ट करेगा। और जिस तरह से अप साइड में जाते हुए प्राइस ने अपने हाइस को ब्रेक किया है, वैसे जब हमारा प्राइस नीचे की दिशा में गिरता है तो हाइस को प्रोटेक्ट करते हुए प्राइस मेरा लो ब्रेक करता है। प्राइस को नीचे गिरना है लो ब्रेक करेगा, नीचे गिरना है लो ब्रेक करेगा। इस तरह से अगर हमें बाइंग करनी है तो हमें देखना होगा कि क्या प्राइस मेरा अपनी कैंडल्स को लो ब्रेक कर रहा है या फिर हाई ब्रेक कर रहा है। अच्छा, ये हाई ब्रेक कर रहा है या लो ब्रेक कर रहा है, ये समझाने में और बात करने में जितना आसान है, एक्चुअली जब आप मार्केट में प्रैक्टिस करने जाओगे तो इतना ईजी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए कई सारी चीज़ें हुई हैं। क्या ये जो ब्लैक वाली कैंडल है इसका लो ब्रेक नहीं हुआ है? क्या यहाँ पर ये वाली जो ब्लैक कैंडल है इसका लो ब्रेक नहीं हुआ है? क्या ये वाली जो ग्रीन कैंडल है क्या इसका लो ब्रेक नहीं हुआ? हुआ है ना, लो तो ब्रेक हुआ है। फिर ये तो जो चीज़ अभी हमने बताई इसका तो जस्ट अपोजिट हो रहा है। बट यहाँ पर जो मास्टर कैंडल है, अब जरूरत पड़ती है मास्टर कैंडल कौन कौन सी होती है, इंपॉर्टेंट FORMATIONS कौन सी हैं, इंपॉर्टेंट कैंडल्स कौन कौन सी हैं। ओके, इंपॉर्टेंट कैंडल के थ्रू ही हम ये पता लगा पाएंगे कि प्राइस हाई ब्रेक कर रहा है फिर लो ब्रेक कर रहा है, और ऑल ओवर यहाँ का मूवमेंट क्या है, डायरेक्शन क्या है प्राइस का। यहाँ पर देखिए एक बार 915 का हाई ब्रेक कर दिया, तब से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ ही है, यानी कि यहाँ पर 915 का हाई ब्रेक हुआ। ओके, हाई ब्रेक हो जाने के बाद में हमारी जो 920 की कैंडल है यहाँ से प्राइस मेरा फिर नीचे नहीं गिरा है। ओके, एक बार हाई ब्रेक किया, वापस प्राइस नीचे आया, फिर प्राइस के हाई ब्रेक होने शुरू हो गए। इस तरह से सीमेंस के अंदर हमको ये डायरेक्शन पता चल रहा है कि 920 से प्राइस ने सपोर्ट लेकर के फिर से अप डायरेक्शन के मूव कंटिन्यू कर दिए। प्रीवियस जो हमने इसके अंदर स्टॉप लॉस लगाए हैं, एंड स्टॉप लॉस के लिए देखिए हमने क्या किया कि सीमेंस ने कल कुछ लोज लगाए थे। ओके, ये लो लगा, एक हाई, अगेन ये लो, फिर से ये हाई, फिर देखिए प्राइस ने लो लगा दिया, फिर हाई, फिर लो लगाया प्राइस ने, फिर एक हाई। मतलब कि ये मेरा एक स्विंग बन रहा है। कल मार्केट ने अपने इन स्विंग्स को प्रोटेक्ट किया था।
काफ़ी आसान है समझना Price Action को, अगर आप बहुत मेहनत करके आराम से इत्मीनान के साथ बैठ करके इसको समझने की कोशिश करोगे, एक भरपूर टाइम अपने charts रीडिंग में दोगे। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आए आप एक दिन दो दिन का समय दिया और आप Price Action में मास्टर बन गए। हम भी मास्टर नहीं हैं अपने आप में, हम भी करने की कोशिश करते हैं, चीज़ों को सही तरीके से हैंडल करने की कोशिश करते हैं। थोड़ा सा समय देना पड़ेगा, थोड़ा सा इन्वेस्ट करना पड़ेगा अपने ऊपर, आपका जो टाइम है उसको मैनेज करना पड़ेगा, Price Action को रीड करना ही होगा। ओके, अब यहाँ पर जैसे देखिए मेरे ये स्विंग्स बने हैं कल के, प्राइस ने मेरा ये स्विंग ब्रेक कर दिया। अब अगर प्राइस को नीचे की दिशा, बहुत सिंपल है, प्राइस में ये कल ये जो रेड वाली लाइन है आप इसको लेकर के चलिए, इस रेड वाली लाइन को कल प्राइस ने नीचे की दिशा में ब्रेक किया था, है ना, यहाँ पर। अब अगर प्राइस को नीचे गिरना है तो क्या होगा, जैसे भी हमने बताया अगर प्राइस को ऊपर जाना है तो क्या वो अपने लोज ब्रेक करेगा या फिर अपने हाइज ब्रेक करेगा। यहाँ पर देखिए क्या हुआ, प्राइस ने अपने लोज को प्रोटेक्ट किया और हाइज की तरफ निकल गया, वापस अपने इन स्विंग्स के ऊपर जाकर के trade कर रहा है मेरा प्राइस, अपने इन स्विंग्स के ऊपर निकल गया और यहाँ पर निकल करके ये trade कर रहा है। अब क्या हुआ है, जो अपर स्विंग्स बने थे इसके, इस रेंज के पास में जाकर के प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में निकला और इसने कल के ट्रेडिंग सेशन का जो भी हाई था उसको ब्रेक कर दिया। मतलब कल के सेशन का लो ब्रेक ना करते हुए प्राइस ने कल के सेशन का हाई ब्रेक किया। इसका क्या मतलब होता है कि प्राइस में कहीं ना कहीं अप मूव हमको दिख सकता है। हमने क्या किया कि कल जिस स्विंग से प्राइस ने सपोर्ट लिए थे उसी स्विंग के पास में अपने आज के स्टॉप लॉस लगा दिए। समझने की कोशिश कीजिएगा, कल अगर प्राइस ने किसी एक सपोर्ट को ब्रेक नहीं किया था तो प्राइस मेरा अगर आज वहां आता है, मार्केट है, परसों का जो भी trade हमने एग्जीक्यूट किया अपना एग्जीक्यूट किया था उसमें तीन हज़ार रुपये का लॉस हुआ। मार्केट है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, हम चाहें जितनी अच्छी एनालिसिस कर लें, हमारा काम है एनालिसिस करने का। अब वो एनालिसिस गलत है या सही है मार्केट के ऊपर डिपेंड करेगा। मेरा काम है एक सही जगह देख करके वहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाइए, एंट्री लीजिए और चुपचाप बैठ जाइए। उसमें अगर आप डॉक्टर बनने की कोशिश करोगे, BUY कर लिया एक रेड कैंडल देख ली घबरा गए, SELL कर दिया ग्रीन कैंडल देख ली घबरा गए, उससे क्या होगा, मार्केट आप, आप घबरा रहे हो, आप खुश हो, आप कॉन्फिडेंट हो, मार्केट को उससे क्या, वो उसको जैसा चलना चलेगी। मेरा काम स्टॉप लॉस लगाने का, हम लगा देंगे और चुपचाप बैठ करके वेट करेंगे। यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस लगा हुआ है एंड यहाँ से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है। ओके, अगर इसको ऊपर की दिशा में जाना तो मेरा स्टॉप लॉस नहीं लगाइए, इस रेंज को कर देते हैं डिलीट। इतनी सी चीज़ समझ में आई। अब यहाँ से अप साइड के जो मेरे डायरेक्शंस हैं, जो मेरे टारगेट्स हैं, मे भी हम ऐसा मान करके चल रहे हैं two four six three point six zero. अगर प्राइस मेरा ये वाला हाई ब्रेक करता है तो ये ऊपर की दिशा में निकल सकता है और एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमको आज के ट्रेडिंग सेशन में मिल सकता है। प्राइस देखिए अपने आप को करेक्ट कर रहा है, मे बी चांस है कि यहाँ पर थोड़ी देर ये रुके और इसके बाद में अगर इसको अप साइड की तरफ जाना है तो अपनी रेंजेस के ब्रेकआउट करते हुए प्राइस मेरा अप साइड की तरफ चला जाएगा। ओके, सो इसी उम्मीद में और <clears throat> अप साइड की तरफ अगर जाना है तो प्राइस मेरे इन वाले स्विंग्स को ब्रेक करके ये अप साइड की तरफ निकल जाएगा। ओके, सो एक अच्छे मूवमेंट का वेट करते हैं एंड प्रॉफिट्स हमारे बेशक कम हुए होंगे। यहाँ पर देखिए वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हमारा चल रहा है, फाइव हंड्रेड हो गया है। एंड स्टॉप लॉस वगैरह के लिए ऑर्डर बुक देखते हैं, जो स्टॉप लॉस हमने इसके अंदर लगा रखे हैं दो हज़ार चार सौ नौ रुपये पर मेरे स्टॉप लॉस हैं और टू नाइन्टी फाइव क्वान्टिटीज़ हैं, टू फोर वन नाइन पर मेरी जितनी भी एंट्रीज हैं सारी क्वान्टिटीज़ मेरी एग्जीक्यूट। सो वेट करते हैं किसी एक अच्छे मूवमेंट का, कोई बड़ा मूवमेंट होता है तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। जब हम स्टॉप लॉसेस के लिए पूरा का पूरा वेट करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि जब टारगेट्स लेने की बारी आएगी तो उसको भी हम पूरी तरह से वेट करेंगे। ऐसा नहीं है कि जब स्टॉप, स्टॉप लॉस दे रहे हैं तो बड़ा स्टॉप लॉस दे रहे हैं और जब टारगेट्स लेने की बारी आ रही है तो दो चार पाँच रुपये का जो भी प्रॉफिट हो रहा है, प्राइस यहाँ पहुँचा, यहाँ पहुँचा, यहाँ पहुँचा, उससे मतलब नहीं। बस हाँ, जो हमारा प्रॉफिट है वो ग्रीन में है तो निकल जाते हैं। चलो, कई सारे फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से ये फाइव परसेंट और नाइन्टी फाइव परसेंट लोगों के बीच में जो गैप बनता है, तो जो भी लोग लॉस करते हैं उनके में ये एक चीज़ बड़ी कॉमन होती है। तो वेट कीजिए, हम हमेशा बोलते हैं अगर एक बार trade के अंदर एंटर कर चुके हैं तो उसके बाद या तो स्टॉप लॉस या टारगेट। जो लास्ट वीडियो हमने अपलोड किया था उसमें किसी ने हमें कमेंट किया कि जब हमें मालूम था कि मेरा स्टॉप लॉस जाएगा तो हम पहले क्यों नहीं निकल गए, या फिर हाफ क्वांटिटीज़ हमने पहले क्यों नहीं निकाल दी। हमें नहीं मालूम था कि हमारा स्टॉप लॉस जाएगा, हाँ लग रहा था कि चला जाएगा, जिस चीज़ का अंदेशा हमको हो चुका था। लेकिन ऐसा भी तो होगा ना कि हम जो सोच रहे हैं वो गलत हो, प्राइस ऊपर जाए और मेरे एंट्री पॉइंट से ही नीचे गिर जाए, तो उस केस में क्या होगा, फिर हम हाफ क्वांटिटी लेकर के फिर हाफ क्वांटिटी का हमें प्रॉफिट मिलेगा। तो हमें नहीं मालूम था कि हमारा स्टॉप लॉस चला जाएगा, वो तो चला गया। चले जाने के बाद हम बात बना सकते हैं ना कि हमें निकल जाना चाहिए था, हमें हाफ क्वांटिटीज बुक कर लेनी चाहिए थी, लेकिन हमें नहीं मालूम है कि स्टॉप लॉस चला जाएगा। हमने पूरा वहाँ पर वेट किया, गया तो गया। अब आज जब प्रॉफिट लेने की बारी है तो क्या यहाँ पर भी हम हाफ क्वांटिटीज निकाल दें, हाफ क्वांटिटीज का प्रॉफिट बुक करें? जब हमने हाफ क्वांटिटीज़ में लॉस बुक नहीं किया तो हाफ क्वांटिटीज़ में प्रॉफिट भी बुक नहीं होगा। trade अपना चल रहा है, छोटी छोटी साइकोलॉजीज को जब आप धीरे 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 करके अभ्यास करोगे, इसका रियाज करोगे तो काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर होंगी आपको, है ना। लेकिन एक ही सिस्टम को अप्लाई कीजिए अपने ट्रेडिंग में, ऐसा नहीं है कि आज एक है कल दूसरा है परसों दूसरा सिस्टम है। तो ऐसे जब छः महीने के बाद आप पलट करके पीछे देखोगे तो आपको लगेगा कि छः महीने से मेहनत तो हमने बहुत की है, लेकिन हमें मिला क्या। उसमें आप एक चीज़ गौर नहीं करोगे, छः महीने में बेशक आपने बहुत मेहनत की है, लेकिन इन छः महीनों में मेहनत आपने की कैसे है। पंद्रह दिन किसी और सिस्टम को फॉलो किया, पंद्रह दिन किसी दूसरे सिस्टम को फॉलो किया, जबकि करना क्या चाहिए था, एक ही सिस्टम को आप छः महीने तक फॉलो करते रहते तो रिजल्ट कुछ और होता। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के लगभग अपना प्रॉफिट है एंड काफ़ी ठीक ठाक मूवमेंट हमको सीमेंस के अंदर दिख रहा है आज के दिन। सो देखते हैं हमको हमारा टारगेट मिलेगा या फिर हम इन बिटवीन या साइडवेज मार्केट के अंदर फंस करके रुकेंगे। फिलहाल ऐसा लगता तो नहीं है कि मार्केट साइडवेज होगी, छोटी छोटी कैंडल से ही सही, बट प्राइस ने एट लास्ट अपना हाई ब्रेक कर दिया है और अभी प्राइस अपनी रेंज के ऊपर है। तो थोड़ी बहुत पॉइंट से ही अपना टारगेट रुका हुआ है। 2447 और 2463 लगभग 20 पॉइंट्स अपने शेष बचे हुए हैं। प्राइस अगर ऊपर जाता है तो हमको टारगेट मिलेगा और अगर नीचे जाता है तो जितना भी प्रॉफिट वगैरह होगा हम लेकर के निकलेंगे। ओके, वेट करते हैं किसी अच्छे मूवमेंट का। प्रॉफिट इस वक्त एट थाउजेंड रुपीज़ का चल रहा है हमारा। सो Traders, यहाँ पर हमारा जितना भी टारगेट है सारा का सारा अचीव हो गया है। 2463.30 इस वक्त का जो प्राइस चल रहा है, अभी एक रुपया कम हो गया है, 2462.20 चल रहा है। सो यहाँ पर अब हम लोग अपने टारगेट्स बुक कर लेते हैं। 2463.30 कॉपी। सबसे पहले जो स्टॉप लॉस ऑर्डर है हमारा, इसको कैंसिल करते हैं यहाँ से। परफेक्ट, स्टॉप लॉस ऑर्डर को कैंसिल कर दिया है। एंड अब बारी है यहाँ पर अपना एक बाइंग ऑर्डर लगाने की। तो इस वक्त का जो प्राइस चल रहा है मेरा 2463 करना है, पेस्ट 2463.30। चलिए बाइंग ऑर्डर हमने लगा दिया अपना, सक्सेसफुली लग चुका है। ऑर्डर बुक में देख लेते हैं एक बार, 2463.30 हमारा ऑर्डर लग चुका है। एंड पोजीशन बुक 6305, 20 पैसे से हम रुके हुए हैं, 63.30। धीरे धीरे ऑर्डर निकल रहा है अपना। 200 क्वान्टिटीज़ बची, 63 पर जा जा करके वापस प्राइस मेरा नीचे की तरफ गिर रहा है थोड़ा सा। हम्म। <laughs> ये मूवमेंट देख रहे हैं, जब 10 पैसे, 20 पैसे और 30 पैसे से आपके टारगेट्स मिस हो रहे हैं। देखिए देखिए प्राइस के मूवमेंट देखिए कितनी बड़ी हो रही है। थोड़ा सा ऊपर प्राइस को जाना होगा, वेरी गुड, हल्का सा ऊपर चला जाएगा ये, तो ऑर्डर्स अपने निकल जाएंगे यहाँ पर। अभी 202 क्वान्टिटीज़ अपने पास शेष बची हुई हैं, 93 क्वान्टिटीज़ सिर्फ निकली हैं। पार्टली एग्जीक्यूटेड प्राइस है, बस थोड़ा सा और लीजिए। ओके ओके ओके, लगभग क्वान्टिटीज़ निकल गई हैं, 10 क्वान्टिटीज़ बची हैं अपनी। लीजिए सिर्फ 10 क्वान्टिटीज़ बची हैं। वेरी गुड। सो जितनी भी क्वान्टिटीज़ थी हमारी सारी की सारी निकल गई हैं। <laughs> लास्ट मूवमेंट में जब आपको बाहर निकलना हो और 20 पैसे 30 पैसे से आपके प्रॉफिट्स बुक होते होते रह जाते हैं, तो बहुत वॉलेटाइल मार्केट जिस दिन होती है तो काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे होने लगता है प्राइस। फिलहाल 13,068 रुपीज़ का प्रॉफिट हमने यहाँ पर बुक किया अपना, और जितने भी ऑर्डर्स हैं हमारे, देखिए 295 क्वांटिटीज़ का बाइंग ऑर्डर, सेंटर का जो अपना प्राइस है ये स्टॉप लॉस ऑर्डर है, ये बाइंग ऑर्डर है और ये अपना सेलिंग ऑर्डर है। और जितनी भी क्वांटिटीज़ हैं सारी की सारी अपनी निकल चुकी हैं, ये एग्जीक्यूट। जब बारी स्टॉप लॉस की हो, आराम से इत्मीनान के साथ बैठ करके अपने स्टॉप लॉस के लिए हमें वेट करना होगा। फिलहाल अपना आज के वीडियो हम लोग यहाँ पर ख़त्म करते हैं और अब हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। और अब जो नेक्स्ट पार्ट है, इसका सेकंड पार्ट है, आप लोगों को जो भी सिस्टम और मेथड हम बताएंगे उसको क्लास में डिस्कस किया था और उसको बहुत आराम से इत्मीनान के साथ देखने की कोशिश कीजिएगा। कोई भी अगर डाउट होता है, कुछ इशू होता है तो कमेंट बॉक्स में हमें लिख दीजिएगा अपने क्वेश्चंस, पूरी कोशिश करेंगे कि आपके क्वेश्चंस का हम आंसर करें। ध्यान से और बहुत इत्मीनान के साथ ये चीज़ सुनिएगा जो चीज़ अभी हम बताएंगे आपको। देखिए, कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ FORMATION होंगी, लाइक जहाँ पर भी कंफ्यूजन हो, जिसको भी कंफ्यूजन हो, मैसेज बॉक्स में हल्का सा इशारा कर दीजिएगा, हम आपका माइक अनम्यूट कर देंगे। इधर से हम एक्सेस नहीं है क्योंकि सभी लोगों के माइक हमने म्यूट कर रखे हैं ताकि कोई डिस्टर्बेंस ना हो। हल्का सा भी कहीं पर लगे डाउट, तुरंत इशारा कर दीजिएगा, हैंड राइज कर दीजिएगा, कोई मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा, फ़ौरन हम आपका माइक अनम्यूट कर देंगे। ओके, या फिर मैसेज बॉक्स में अगर आपको लगता है कि मैसेज बॉक्स में लिख देंगे क्वेश्चन तो मैसेज बॉक्स में टाइप कर दीजिए। ओके, कुल मिलाकर इतना याद रखिएगा, थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो फौरन हमसे क्लियर कर लीजिएगा उसको, कल के लिए मतलब। आज जो FORMATION हम लोग पढ़ेंगे उसको फ्लैट टॉप या फिर फ्लैट बॉटम, जो हम लोग इसको पढ़ते हैं फ्लैट टॉप या फिर फ्लैट, हम लोग ये नाम देंगे, मतलब इस नाम की ही FORMATION। देखिए, ये कोई मेरी बनाई हुई FORMATION नहीं है, बनाई इन द सेंस ये तो मार्केट में किसी का कुछ नहीं, मतलब हम बोले कि ये FORMATION हमने बनाई, ऐसा कुछ नहीं है। क्लासिकल FORMATION होती है, क्लासिकल आप इसको बोल सकते हो अगर हम इसको कुछ नाम देना चाहें तो, क्योंकि बहुत समय से, काफी समय पहले से इन फॉर्मेशंस का फ्लैट टॉप, फ्लैट बॉटम, आप, अ, फ्लैग पैटर्न हो गया, बटरफ्लाई हो गया, कप एंड हैंडल हो गया, कुछ पैटर्न्स होते हैं। लाइक इन पैटर्न्स का हम लोग ज़्यादा यूज़ करते नहीं बिकॉज मेरा बिलीव नहीं है इनके ऊपर बिल्कुल भी। अपना जो trade करने का सिस्टम है वो दूसरा है, आप लोगों को मालूम है कैसे हम उसको trade करते हैं। हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस को रीड कीजिए, एक obvious support resistance point find कीजिए, वहां से trade कीजिए, ये अपना बेसिक सिस्टम है। लेकिन हम अगर किसी चीज़ का यूज़ नहीं कर रहे हैं या किसी एक चीज़ में हमारा इंटरेस्ट नहीं, तो इसका मतलब ये तो नहीं ना कि वो चलती नहीं है या फिर वो काम नहीं करती, वो अपना काम करेगी, हमेशा काम करेगी वो। अच्छा, इतनी सारी FORMATION में से सिर्फ यही ऐसी FORMATION क्यों है जिसको हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं, बाकी कुछ क्यों नहीं कर रहे हैं? ध्यान से सुनिएगा इसको, मतलब बहुत अच्छी तरह से ये काम करती है FORMATION अपना। हम अभी आपको इसके दो तीन एग्जाम्पल भी दिखाएंगे, जितना हो पाएगा यहाँ पर एग्जाम्पल देने की कोशिश करेंगे। <clears throat> अभी फ्लैट टॉप और फ्लैट बॉटम में क्या है, इतनी सी चीज़ याद रखिएगा, बहुत सारी बुक्स इसके ऊपर लिखी गई हैं, कई सारे आर्टिकल्स लिखे गए हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स पर आपको इसके बारे में मिल जाएगा, है ना। काफ़ी सारे ट्रेडर्स इसको अपने अपने तरीके से, नए नए तरीके से इसको एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं, एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, trade करने की कोशिश करते हैं, एनालाइज करने की कोशिश करते हैं, रीड करने की कोशिश करते हैं, है ना। सभी लोगों का अपना अपना तरीका है जिसके थ्रू वो उसको कंज्यूम करते हैं। तरीके तो हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा जब हम लोग शुरुआती स्टेज में होते हैं तो कई सारी चीज़ों को अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं। पूरी नॉलेज नहीं होने की वजह से क्या करते हैं, मन में ये मान लेते हैं यार ये तो काम ही नहीं करती है, चलो हटाओ, जबकि उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं है। जब हम लोग अपने कॉलेज टाइम में थे या फिर कुछ आ, मेरा बैकग्राउंड है, लाइक जब हम रीड करते थे तो हमारे टीचर थे, वो हमसे कहा करते थे बुक्स को लेकर के कि अगर आपको किसी बुक की एनालिसिस करनी है, एनालिसिस नहीं बोलेंगे, किसी बुक के बारे में अगर आपको कुछ आ, गलत बात भी बोलनी है, गलत बात आप इन द सेंस ये ले सकते हैं कि टिप्पणी करनी है अगर किसी बुक के ऊपर आपको नेगेटिव भी, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों, वो तो आपका अपना ओपिनियन होगा कि आप किसी चीज़ को पॉजिटिव लेते हो नेगेटिव, लेकिन अगर किसी एक बुक को आपको खराब भी कहना है ना, तो उसके लिए आपको उस बुक को पूरा पढ़ना पड़ेगा, है ना। ऐसा नहीं है कि हमने दो चार पेज पढ़े और पूरी बुक को हमने गलत साबित कर दिया, ऐसा तो करना अच्छी बात भी नहीं है। जबकि हम किसी चीज़ को अच्छे से जानते नहीं हैं जब तक, तब तक हम किसी चीज़ के बारे में भला या फिर बुरा नहीं बोल सकते। इसी तरह से अगर ये FORMATION हम आपको बता रहे हैं तो उसको बहुत अच्छी तरह से समझिएगा, समझ में नहीं आती है। अच्छा, ये फ्लैट टॉप और फ्लैट बॉटम है क्या? ये माना जाता है फ्लैट टॉप का मतलब कि एक कोई सपोर्ट पॉइंट है, अब प्राइस मेरा किसी एक रेंज से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। इसके लिए एक चीज कंपलसरी होनी चाहिए कि अगर आप फ्लैट बॉटम फाइंड कर रहे हो या आपको फ्लैट बॉटम की FORMATION कहीं पर नजर आई है, तो उस चार्ट का डाउन ट्रेंड में होना कंपलसरी होगा। ये जितने अच्छी तरह से हम FORMATIONS बना रहे हैं, एक्चुअली आर्ट का इसीलिए यूज करते हैं क्योंकि बहुत अच्छी तरह से हम अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएंगे, मतलब जो FORMATION हम आपको बताना चाहेंगे वो काफ़ी अच्छी तरह से हम समझा पाएंगे आपको। चार्ट पर जब आप रीड करने जाओगे तो हो सकता है इतनी <laughs> साफ सुथरी FORMATION आपको ना दिखे जितनी अच्छी ये ड्राइंग हो जाती है, है ना। ड्राइंग करना बहुत आसान होगा, लेकिन ड्राइंग की इसलिए मदद लेते हैं क्योंकि बहुत अच्छी तरह से आपको समझा पाएंगे। तो जब हमारा प्राइस डाउन साइड की तरफ गिर रहा है, है ना, प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिरेगा इस FORMATION के थ्रू। होगा क्या कि किसी एक सपोर्ट पर आकर के ये प्राइस आपका फ्लैट हो जाएगा बिल्कुल, मतलब प्राइस आपका किसी एक सपोर्ट पर आया और सपोर्ट पर आने के बाद में ये फ्लैट हो गया। अब ये लोअर हाइस फॉर्म कर रहा है, लोअर हाइस और लोअर और लोअर हाइस। यहां पर प्राइस अपने हाइस को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है हर समय। जो भी इसके स्विंग्स होते हैं, कई बार आपको लगेगा कि जो बेसिक जो इसका रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस उसको कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है। लूज ब्रेक होते हैं। तो प्राइस में सबसे पहली चीज क्या है कि इसका डाउन ट्रेंड में होना कंपलसरी है।
जैसे ही प्राइस अपने किसी सपोर्ट पर पहुँचता है, वहाँ पर जाने के बाद में ये फ्लैट हो जाता है, है ना। ये अपने एक सपोर्ट पर पहुँचा और यहाँ पर जाकर के ये फ्लैट हो गया, मतलब कि सपोर्ट लेने लगा। प्राइस आपका किसी एक रेंज पर एक बार टकराया, दूसरी बार से हम लोग उसके अंदर एनालिसिस करेंगे। सिर्फ पहली बार जब प्राइस हमारा किसी एक रेंज से टच हो रहा है, ये तो किसी भी FORMATION में और किसी भी फॉर्मूले के अंदर आप ऐड कर दीजिए। प्राइस अगर मेरा किसी एक सपोर्ट या रेजिस्टेंस पर अगर पहली बार टच हो रहा है तो वहाँ पर आपको वेट करना होगा। सिर्फ एक बार मेरा प्राइस किसी रेंज पर या किसी लेवल पर टच हुआ है, हम तब उसके अंदर एनालिसिस करने नहीं चले जाएँगे। या एक ही बार मेरा प्राइस किसी रेंज पर टच हो रहा है और अगर प्राइस मेरा नीचे की दिशा में निकल रहा है, मान लीजिए कि यहाँ से प्राइस गिरते गिरते सबसे पहली बार यहाँ पर आया और ये नीचे निकलने लगा, अगर नीचे निकल रहा है ना तो उसको निकलने दीजिए। 70% चांस होता है कि प्राइस अगर किसी रेंज पर पहली बार टच हो रहा है तो वो ऊपर जाएगा। बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटीज हैं कि प्राइस ऊपर जाएगा और अगेन वापस वो नीचे की दिशा में आता है। किसी भी एक रेंज पर, किसी भी एक पॉइंट पर, सपोर्ट पर प्राइस आकर के एक बार में उसको ब्रेक कर दे, ऐसा बहुत कम होगा। मार्केट है, देखिए हो कुछ भी सकता है। हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि जो ज्यादातर चीजें होती हैं, प्रोबेबिलिटीज जिनकी ज्यादा हो रही है, हम लोग उसके ऊपर फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हम ये बात बोल रहे हैं कि प्राइस किसी रेंज पर एक बार टकराया है तो वापस उसको ब्रेक कर देगा, मतलब एक बार टकरा जाने के बाद में क्या वो किसी एक सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर सकता, या फिर कोई एक रेजिस्टेंस है प्राइस में क्या पहली ही बार में ब्रेकआउट नहीं हो सकते? बहुत हो सकते हैं, लेकिन बहुत बार ऐसा नहीं होता है। अधिकतर आपने देखा होगा, आपने ऑब्जर्व किया होगा कि प्राइस अगर किसी एक रेंज पर एक बार टकराया है ना तो थोड़ा सा बाउंस होगा, वो दूसरी बार नीचे आएगा, या तो वो ब्रेक कर देगा, अदरवाइज ऊपर जाने के बाद में वो अब आकर के ब्रेक कर देगा, ऐसा होता है। अच्छा, प्राइस का जो ये वाला नेचर होता है, इसी का, इसी नेचर का यूज बेसिकली हम लोग अपने फ्लैट बॉटम के अंदर करते हैं कि प्राइस नीचे गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है और वापस आकर के प्राइस मेरा किसी एक रेंज पर फंस गया, मतलब सपोर्ट पर आ गया और वहाँ से वो नीचे नहीं निकल रहा है। एक चीज फिक्स कर दीजिएगा कि इस तरह के stocks अगर अप साइड की तरफ आपको ब्रेकआउट दिखाते हैं, जाने दीजिए, उसके अंदर अपर सर्किट लग रहा है लगने दीजिए, उसको जहाँ जाना है जाए, ऊपर की दिशा में उसको जहाँ भी जाना है जाए, हमें मतलब नहीं है। अगर प्राइस मेरा डाउन ट्रेंड में है, है ना, डाउन ट्रेंड में आ जाने के बाद में किसी एक सपोर्ट पर आ चुका है, अगर वो प्राइस अगर मेरा किसी एक सपोर्ट पॉइंट पर है एंड सपोर्ट पॉइंट पर आने के बाद में अगर इसके अंदर मतलब आने जब प्राइस मेरा किसी सपोर्ट तक आ रहा है तो यहाँ पर क्या होगा कि लोअर लोज और लोअर हाइज लगेंगे। लाइक यहाँ पर लिख देते हैं lower lows and lower lower lows और लोअर हाइज लगाते हुए आ रहा है। और इसके साथ ही साथ क्या हो रहा है कि जो मेरे स्विंग हाइज है उनका प्रोटेक्शन मार्केट कर रही है, यानी कि प्रोटेक्शन यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग, प्रोटेक्शन ऑफ स्विंग हाई, है ना। अपने हाइस को प्राइस प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। ये कुछ रूल्स होंगे। लोअर हाइस प्राइस हमारा लगाते हुए आएगा, प्राइस का मेरा डाउन ट्रेंड में होना कंपलसरी है और प्राइस मेरा सपोर्ट पर आकर के रुकेगा। इतनी सी चीज याद रखिएगा। ये कुछ बेसिक नेचर होते हैं। अगर प्राइस के अंदर ये चार पॉइंट्स आपको नजर आ रहे हैं तो हम इसको फ्लैट बॉटम के रूप में निर्धारित करेंगे। इतनी सी चीज हो जाने के बाद में प्राइस अगर आपका किसी एक सपोर्ट पर आकर के फ्लैट हो जा रहा है, मतलब कंसोलिडेट करने लग रहा है, हम यहां पर कुछ नहीं करेंगे। अगर प्राइस मेरा नीचे की दिशा में गिरता है, जब प्राइस मेरा नीचे की दिशा में गिरेगा तभी हम इसके अंदर कोई एक्टिविटी करेंगे, यानी कि इसका जो ऑब्जर्वेशन होगा मेरे लिए वो डाउन में होगा। अगर इस तरह की चीजें हो रही हैं तो प्राइस को एक तरह से हम लोग बाई नहीं करेंगे, उसके अंदर हमेशा हमें शॉर्ट सेलिंग ही करनी है, मतलब माइंडसेट फिक्स है। अगर प्राइस मेरा डाउन ट्रेंड में है, सबसे पहली चीज देखिए, फिर हम बता दें आपको, अगर प्राइस मेरा डाउन ट्रेंड में है, यहां पर लोअर लोज लोअर हाइस लग रहे हैं, यानी कि नीचे गिर रहा है, बहुत सिंपल आपको दिखेगा। अभी जब हम लोग चार्ट पर देखेंगे ना तो बहुत सिंपल आप देख पाओगे इसको। प्राइस अपने स्विंग हाइस को प्रोटेक्ट कर रहा है और सपोर्ट पर आने के बाद में ये अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है, मतलब ना तो ऊपर ना नीचे। प्राइस जब जब किसी एक रेंज में फंसता है, इसको आप साइंस के जो रूल्स होते हैं ना उसकी तरफ लिख लीजिए, याद कर लीजिए। जब जब प्राइस अपनी किसी एक रेंज के अंदर फंसेगा, उसके अंदर जो ब्रेकआउट्स होने की संभावनाएं होती हैं वो उतनी ही बढ़ जाती है। Price Action के ये कुछ नियम होते हैं, कुछ एक चीजें हैं कि जो कभी चेंज नहीं होती। आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो Price Action based trading करते हैं ना, वो प्राइस का किसी एक रेंज में फंसने का वेट करते हैं कि अगर किसी एक रेंज में प्राइस फंसता है ना, वो उस अपॉर्चुनिटी का वेट करते हैं। इसको तरह तरह का नाम दिया जाता है, लाइक सिमेट्रिकल ट्रायंगल लोग बोलते हैं इसको, है ना। किसी एक रेंज के अंदर फंस जाना और उसके अंदर ही अंदर trade करने लगना, प्राइस ना तो मेरा ऊपर ना नीचे, ऊपर नीचे नहीं जा रहा है। और जो अपर रेंज है, ये वाली अपर रेंज, प्राइस अपने अपर रेंज और लोअर रेंज, लोअर रेंज इसके अंदर प्राइस जाने लगता है। मतलब ये जो दो पॉइंट्स है ना, इसके अंदर ही अंदर प्राइस मेरा जाने लगता है। ऊपर की दिशा में जा रहा है तो ऊपर से नीचे गिर रहा है, नीचे की दिशा में आ रहा है तो नीचे से फिर ऊपर जा रहा है, और एक रेंज के अंदर ही फंस के रह गया। जब इस तरह के मूवमेंट्स के बाद में प्राइस के अंदर जो ब्रेकआउट होते हैं ना, वो बड़े ब्रेकआउट होते हैं, स्टॉप लॉस छोटे। अब यहां पर दिक्कत क्या होती है कि प्राइस अगर मेरा ऊपर निकल गया तो ऊपर हम काम करने लगेंगे, नीचे निकल गया तो नीचे करने लगेंगे, मतलब जिधर मार्केट की हवा है हम उधर ही बहे चले जा रहे हैं। अच्छा, इस तरह से जब आप काम करोगे ना तो बहुत सारे एक्सपीरियंस की आपको जरूरत पड़ेगी। ऐसे में क्या है, कुछ चीजों को फिक्स करने की जरूरत पड़ती है। अगर आप उसको फिक्स कर दोगे ना तो बहुत हद तक आपको पॉसिबल है कि चीजें आपके लिए क्लियर हो जाएंगी, बहुत हद तक क्लियर हो जाएंगी। अदरवाइज देखिए होगा क्या, <clears throat> हाँ, यहाँ पर एक चीज, कुछ एक चीजें जो कि फिक्स करने की जरूरत पड़ती है, जैसे वो पॉइंट्स कौन-कौन से हैं। एक कहावत बोली जाती है, जो आप चाहो, है ना, जो आप चाहो वही मार्केट भी चाहे, सक्सेस होने के रेशियोज बढ़ जाते हैं। जो मार्केट चाहे वो आप चाहने लगो, सक्सेस रेशियोज कम होने लगते हैं। इस एक पॉइंट को हो सकता है कि थोड़ा बहुत हम समझाने की कोशिश करते हैं या धीरे धीरे धीरे, क्योंकि ये एक दो लाइन है ना, ये समझने में हमको बहुत समय लग गया था। सिंपल वे में अगर हम आपको बताएं कि अगर किसी स्टॉक के अंदर जो हम चाहें वो मार्केट चाहे, हम चाहते हैं कि टाटा स्टील के अंदर हमें शॉर्ट करना है, टाटा स्टील को हमें शॉर्ट करना है। अब प्राइस मेरा क्या कर रहा है, ये नीचे की दिशा में आया, हमें करना है शॉर्ट, टाटा स्टील को शॉर्ट करना है। प्राइस मेरा नीचे की दिशा में आ रहा है और यहां से ये ऊपर पलट गया, मतलब ये तो BUY हो गया। चलो ठीक है, ये हमें तो शॉर्ट करना था, ये BUY हो रहा था, चलो हम इसको BUY कर ले रहे हैं। ये क्या हुआ कि जो मार्केट कर रही है हम भी वही करने लग जा रहे हैं, मतलब जिधर मार्केट की हवा, जो मार्केट हमसे करवाना चाह रही है वही हम कर रहे हैं। ये एक पॉइंट हो गया। हम यहां पर क्या करना चाह रहे हैं, टाटा स्टील को शॉर्ट, बट मार्केट यहां से BUY हो रही है, नहीं हम कुछ नहीं करेंगे, हम जो चाह रहे हैं मार्केट वो नहीं कर रही है, कुछ नहीं, कोई बात नहीं, हम यहां पर trade नहीं करेंगे। हम चाहते हैं शॉर्ट करना, और जब मार्केट भी शॉर्ट होगी तो हम काम करेंगे। अगर हम चाहते हैं एशियन पेंट के अंदर बाइंग एग्जीक्यूट करना, हमें BUY करनी है एशियन पेंट के अंदर, जब हम चाहेंगे कि हमें किसी भी एक पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर बाइंग करनी है, है ना, प्राइस जब अपनी रेंज के ऊपर गया और प्राइस भी BUY हो रहा है, मतलब वहां पर अपने रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहे हैं, तो हम इसको BUY करेंगे। अदरवाइज अगर हम यहां पर मेरा माइंडसेट BUY का है और प्राइस मेरा शॉर्ट हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, शॉर्ट नहीं करेंगे, करने देंगे। मार्केट है वो तो ऊपर नीचे कुछ भी होगा ना, क्या हम लोग कुछ भी करते रहेंगे? नहीं, जो चीज प्री प्लान्ड है मेरी, जब तक आप वैसे काम करोगे ना, आपके रेशियोज बढ़ते हुए आपको नजर आएंगे, सक्सेस रेट आपके बढ़ते हुए नजर आएंगे। यहां पर हम ये चीज आपसे क्यों डिस्कस कर रहे हैं, यहां पर प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में गया, हम ऊपर के लिए तैयार हैं, नीचे की दिशा में आया, हम नीचे के लिए तैयार हैं। लेकिन यहां पर हम ऐसा नहीं करेंगे, जबकि हम देख रहे हैं कि प्राइस मेरा डाउन ट्रेंड में है, अगर ये ऊपर जाता है तो उसको जाने दीजिए। हम यहां पर बैठे हुए हैं आंख बंद करके सिर्फ और सिर्फ प्राइस को डाउन साइड की तरफ trade करने के लिए। अगर गिरेगा तो करेंगे, अदरवाइज कैंसिल। किसी डॉक्टर ने नहीं बोला है कि हमें trade करना ही नहीं करेंगे, हम अच्छी अपॉर्चुनिटी का वेट करेंगे।
ओके, हमने यहाँ पर आपको क्या एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, फ्लैट बॉटम प्राइस किसी एक सपोर्ट पॉइंट पर है, यहाँ पर हाइस प्रोटेक्ट हो रहे हैं, लोज ब्रेक हो रहे हैं और प्राइस मेरा डाउन ट्रेंड में है और वापस प्राइस मेरा एक सपोर्ट पर आ गया है और सपोर्ट पर आ जाने के बाद में प्राइस मेरा फ्लैट हो गया है। यहाँ पर देखिए ये फ्लैट हो गया है, है ना, एक बॉटम पर आ जाने के बाद में मेरा प्राइस फ्लैट हो चुका है। इसके अंदर अभी ब्रेकआउट अगर डाउन साइड की तरफ होंगे तो अच्छा मूव आपको मिलेगा। आई थिंक ये क्लियर हुआ होगा। अब यहाँ पर हमने आपको फ्लैट बॉटम क्लियर किया है, इसका just vice versa flat top है। अभी आप इतने न्यू वाइस नहीं हो या फिर इतने <clears throat> सभी लोग एक्सपीरियंस होल्डर हैं, है ना, तो वाइस वर्सा का मतलब आप लोग समझ रहे हैं। अभी जो भी चीज हमने बताई है जस्ट इसका अपोजिट कर दीजिए, ये फ्लैट टॉप बन जाएगा, है ना, कि प्राइस किसी एक रेजिस्टेंस पर पहुँच रहा है और इस तरह से इसके अंदर एक एंगल शेप ड्रॉ हो रहा है। जब इसके अंदर बाइंग होगी तो हम बाइंग करेंगे, अदरवाइज हम शॉर्ट नहीं करेंगे, जाने दीजिए। इस सिस्टम के अकॉर्डिंग फ्लैट टॉप और फ्लैट बॉटम में हम बाइंग और सेलिंग पहले से ही निर्धारित करते हैं, वो काम होगा तो करेंगे, अदरवाइज नहीं। इतनी ही चीज याद रखिए। ओके, किसी तरह के क्वेश्चंस नहीं है, आई होप कि सारी चीजें क्लियर होंगी। अभी हम लोग वापस चलते हैं charts के ऊपर और चार्ट पर देखते हैं। देखिए, आप सभी लोगों ने टेलीग्राम पर देखा होगा कि हमने कुछ समय पहले, अभी शायद दो तीन दिन पहले एक लेवल हमने ड्रॉ करके शेयर किया था। अगर हम चाहें तो इसको यहाँ पर दिखा सकते हैं आप लोगों को। देखिए, ये वाला, ये G A L A U S D T था, है ना, अपना करेंसी का चार्ट है। यहाँ पर देखिए सेम चीजें हो रही हैं कि प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ आ रहा है और ये बॉटम पर आकर के फ्लैट हो गया है। एक बार, दो बार, तीन बार, तीन बार इसने अपने बॉटम पर आकर के सपोर्ट लिया और इसके अंदर हमने ये रेंज अपनी फाइंड कर दी, ड्रॉ कर दी। उसके बाद में प्राइस के अंदर नेक्स्ट मूव क्या हुआ था, ये वाला था। प्राइस मेरा सीधे जैसे ही इसने एक दो तीसरे पॉइंट्स के बाद में डायरेक्ट ही नीचे की दिशा में गिर गया और अच्छी तरह से गिरा। आज भी जो मेरा प्राइस है ना वो इस रेंज के आसपास ही घूम रहा है। G A L A U S D T, U S D T का चार्ट है। इसको देखिए, हम लोग चलते हैं charts. कुछ ये वाले पॉइंट्स थे हमारे, वन टू और थ्री, है ना, ये वाले पॉइंट, ये सपोर्ट पॉइंट्स थे। और प्राइस मेरा अप से डाउन साइड की तरफ गिर रहा था। प्राइस ने जब अपने सपोर्ट्स को ब्रेक किया था तो ये सीधे यहाँ से नीचे की दिशा में गिर गया। यहाँ पर देख रहे हैं क्या हो रहा है, प्राइस अपने हाइस को प्रोटेक्ट कर रहा है और लोस को ब्रेक करता चला जा रहा है और यहाँ पर अपने बॉटम पर आकर के प्राइस मेरा रुक गया है, रुक गया यहाँ पर, वो फ्लैट हो गया अपने सपोर्ट पर आकर के। और यहाँ से जैसे ही इसके अंदर देखिए ब्रेकआउट हुए हैं, वॉल्यूम्स आने, यहाँ से वॉल्यूम्स आने शुरू हो गए और प्राइस मेरा सीधा नीचे की दिशा में गिर गया। और अभी जो प्राइस मेरा trade कर रहा है वो इस रेंज पर trade कर रहा है, नीचे ही है, वहाँ से भी प्राइस मेरा नीचे ही है। दूसरा स्टॉक हम दिखाते हैं आपको, लाइक आप देखोगे टीसीएस, टीसीएस के अंदर ये FORMATION हमारी आज के दिन ड्रॉ हुई है, इसको आप लोग ऑब्जर्व कीजिएगा कल के लिए, है ना। अगर ये नीचे की दिशा में प्राइस जाता है, आपको काम करना है, नहीं जाता है छोड़ दीजिए, लेना देना नहीं है हमें उससे, कुछ कुछ मतलब नहीं है। टाइम फ्रेम इसके अंदर जो यूज होगा, चतुर टाइम फ्रेम जो इसके अंदर हम लोग यूज करेंगे फाइव मिनट का करेंगे, ठीक है, फाइव मिनट से ऊपर भी नहीं जाएंगे। दूसरा एक विप्रो आप ओपन करिए, अब सॉरी हम ओपन करते हैं विप्रो को। जब ये क्लास खत्म हो तो थोड़ा सा चार्ट्स अभी हम जो भी ओपन करें ना इसको देखिएगा, विप्रो के अंदर देखिए क्या हुआ। आज के दिन trade वगैरह एग्जीक्यूट किए नहीं थे हमने, बिकॉज मॉर्निंग में ही दो परसेंट का मूव जो उतना बड़ा हुआ ना, प्राइस खुलते ही नीचे गिर गया था मेरा सीधे। जितने भी stocks वगैरह थे सारे के सारे अपनी रेंज को छोड़ चुके थे मॉर्निंग में ही, तो trade किया नहीं था फिर। तो शिव जी ने भी शायद trade नहीं किया था, दोनों ही लोगों ने trade नहीं किया था। ये देखिए <clears throat> है ना, प्राइस अप से डाउन साइड की तरफ मेरा गिर रहा है, बट ये सपोर्ट पर आकर के रुक जा रहा है बार बार, और ये सपोर्ट आज का नहीं है, हम इसको ड्रॉ कर लेना। अगर हम ड्रॉ करें तो देखिए काफी पुराना ये सपोर्ट पॉइंट मिलेगा आपको। यहाँ से प्राइस मेरा उस रेंज पर रुका हुआ था और उस रेंज को हम छोड़ देते हैं तो देखिए जैसे ही प्राइस ने इसका लो ब्रेक किया इसके नीचे चला गया था ये। अब फ्लैट बॉटम तो हम लोगों ने देखा है, अभी फ्लैट टॉप पर चलते हैं। एक स्टॉक हमें याद है चोला फिनांस। चोला फिनांस में सबसे अच्छा जो सेटअप मिला था हमको चार तारीख का था वो शायद। <clears throat> हम्म ये वाला यहाँ पर देखिए। अच्छा एक चीज़ ये याद रखिएगा कि जितनी भी फॉर्मेशंस वगैरह है ना जी तन्मय, उसके अंदर नहीं, आईसीआईसीआई में हम देख रहे थे, चलिए आईसीआईसीआई भी देखते हैं। <clears throat> एक चीज़ याद रखिएगा, जब शुरू शुरू में आप देखोगे ना तो फॉर्मेशंस फाइंड करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी आपको। प्रैक्टिस करोगे वैसे वैसे आपको समझ में आने लगेगा। जैसे जैसे आप लोग प्रैक्टिस करते जाओगे फॉर्मेशंस विजिबल होती जाएंगे। हो सकता है देखिए अभी मेरे सामने चार्ट बना हुआ है ना, ये हमको यहाँ पर दिख रहा है कि ये टॉप है। फ्लैट टॉप को हम लोग कैसे मार्क कर सकते हैं, ये, और इसके बाद में काफी बार यहाँ से रिजेक्शन हुआ है, रिजेक्ट किया गया। आप सभी लोग वापस से रिजॉइन कीजिए, एक सेशन हम लोग और लेते हैं, वन टू, और तीसरी बार में प्राइस मेरा ऊपर निकल गया था। तो ठीक ठाक मूवमेंट इसके अंदर भी उस दिन हुआ था, काफी अच्छा मूवमेंट।